मोबाइल की लास्ट चार डिजिट क्यों इंपॉर्टेंट होती हैं? क्योंकि पूरा नंबर आज की डेट में मिल पाना बड़ा मुश्किल होता है और जो चार डिजिट आपकी होती हैं इसमें दो डिजिट आपकी होती हैं, दो कॉलर की होती हैं। ये मैंने एक डिटेल वीडियो इसके ऊपर बनाया था, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ उस वीडियो को जाकर एक बार ज़रूर देखिएगा। आज कुछ सात और आठ कॉम्बिनेशन लूँगा, कुछ रेमेडीज़ भी बताऊँगा और ये रेमेडीज़ उन लोगों के लिए होंगी जो नंबर को चेंज नहीं कर सकते हैं। कोई भी एक रीजन हो सकता है कि आपकी एज स्पेसिफिक है, नंबर बहुत ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा ही केस है, मेरे नंबर में फोर एट भी आता है और कुछ गलत कॉम्बिनेशन भी आते हैं, क्योंकि जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था वे बैक टू थाउजेंड ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर्टीन में, मैंने दो हज़ार चौदह में मैंने ये शुरू किया था, तब मैं उतनी numerology नहीं करता था, मैं एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस और palmistry करता था। तो मैंने नंबर ले लिया जैसे कि सभी लोग लेते हैं। तो बाद में मुझे फाइंड आउट हुआ कि नहीं यार, ये नंबर तो सही नहीं है और इसको मैं कॉलिंग पर तो नहीं रख सकता। तो मैंने उस नंबर पे अपनी इनकमिंग बंद कर दी, आउटगोइंग भी बंद कर दी, सिर्फ व्हाट्सएप पे मैंने कर दिया और मैं वॉइस नोट के थ्रू आप लोगों से बात करता हूँ इस नंबर पे। तो ये एक तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि कुछ रेमेडीज़ कर ली जाएं जिससे थोड़ा जो इम्पैक्ट है वो यहाँ पर कम हो जाए। तो मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैंने कुछ बहुत सारी वीडियोस क्रिएट की हुई हैं जिसमें रिपीटिशन एक नंबर का क्या कहता है, ज़ीरो नंबर क्या कहता है, मोबाइल के अंतिम अंक जो होते हैं वो कितने इंपॉर्टेंट होते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट है कि lucky mobile number आप किस तरह से निकाल सकते हो। तो इसके ऊपर काफ़ी सारी वीडियोस क्रिएट की हैं, उसी का लिंक मैंने कमेंट में पिन कर दिया है, आप जाकर उसे एक बार ज़रूर देखिएगा। साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा और लाइक करने में तो निहायत ही कंजूस हैं आप लोग और कमेंट में जय श्री राम भी नहीं लिखते हैं। तो जय श्री राम लिखिए, बाकी इस वीडियो को पूरा देखिए जिससे आपको अंदाज़ा लगे कि क्या चल रहा है लाइफ में और कितना रिलेट करते हैं आप इस वीडियो से, ज़रूर बताइए कमेंट करके। इसके साथ साथ मैंने आपको एक ये लिस्ट यहाँ पर प्रोवाइड की हुई है, ये लिस्ट अपने पास आप सेव कर लीजिए। ये आपको मेरे टेलीग्राम पर भी मैंने डाल दिया और नहीं डाली होगी तो आज मैं डेफिनेटली इसको यहाँ पर डाल दूंगा। और आज हम कॉम्बिनेशंस के बारे में बात करेंगे, उसमें सबसे पहला कॉम्बिनेशन जो है वो फाइव ट्रिपल वन है। यहाँ पर लास्ट के चार डिजिट की हम बात कर रहे हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा एडवांस चीज़ें भी बताता चलूँगा साथ में, तो थोड़ा सा वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी और कॉम्बिनेशंस जो हैं वो बनाता आपको चलूँगा। तो लास्ट चार डिजिट का जो अगर टोटल इसका करें तो एट आता है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जब एट आ रहा है तो स्ट्रगल तो देगा, डिले देगा वर्क में। इसके साथ साथ आपको अच्छी चीज़ें क्या मिलेंगी इस नंबर से, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो दो नंबर यहाँ पर हैं, इलेवन और फिफ्टी वन।
तो ये जो 51 है ये आपको स्ट्रांग बना रहा है, आपकी आय को इंक्रीज कर रहा है, लेकिन नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपको दे रहा है, आपकी फैमिली को और आपको रिस्पेक्ट भी दे रहा है और फैमिली को भी रिस्पेक्ट दे रहा है। जो समाज है जहाँ आप रहते हैं, कॉलोनी में रहते हैं, मोहल्लों में रहते हैं, तो वहाँ पर आपको रिस्पेक्ट दे रहा है, वहाँ पर प्रोफेशनलिज्म भी आपको लेकर आ रहा है। आ, इसके साथ साथ डबल वन का फॉर्मेशन भी यहाँ पर है। तो डबल वन का फॉर्मेशन क्या दे रहा है आपको? कम्युनिकेशन फास्ट करा रहा है, आपकी इमोशनल कर रहा है, सक्सेस आपको दे रहा है, लेकिन सक्सेस थोड़ा सा हार्ड वर्क करने के बाद दे रहा है। अब इसमें अगर आप थोड़ा सा और इसको डिकोड करें तो यहाँ पर ट्रिपल वन की फॉर्मेशन भी हमें मिल जाती है। ट्रिपल वन की फॉर्मेशन आ रही है तो आप टॉक एक्टिव हैं और अपने ही बातों को लोगों तक फैला देते हैं। मतलब कुछ चीज़ें सीक्रेट रखने की ज़रूरत होती है और उन चीज़ों को अगर आप सीक्रेट नहीं रखोगे, आप चाहे अपने पति को बता रहे हो तो ठीक है, माता-पिता को बता रहे हो तो ठीक है, बट अगर आप पूरी दुनिया को बता रहे हो, पूरे यूनिवर्स को बता रहे हो कि नेक्स्ट स्टेप मैं ये करने वाला हूँ, तो फिर आपका काम नहीं बनेगा, हंड्रेड परसेंट उसमें रुकावटें आएंगी आएंगी। तो अगर आप इस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो, रेमेडी बता रहा हूँ, अगर आप इस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो तो प्लीज़ कर लो। साथ साथ टोटल इन चार डिजिट का आठ है, तो अगर हो सके तो थोड़ा सा आप ऑर्गेनाइज्ड हो जाओ, क्योंकि यहाँ पर वन काफ़ी हद तक हमारे लास्ट के फोर डिजिट में आया है, फाइव भी आया है, लेकिन वन भी आया है। तो दो तीन बातें आपने रेमेडी के रूप में करनी है। पहला, आ, आपको रिसर्च करनी है, कोई भी डिसीजन करने से पहले आ, तह तक जाना है, ऊपरी ऊपरी तौर से काम को नहीं करना है। इसके साथ साथ एक फॉर्मेट को फॉलो करना है, उसके अकॉर्डिंग आपने वर्क करना है। और अपने जो भी आने वाले कुछ आपके कुछ इवेंट्स हैं या अगर आप कुछ प्लानिंग कर रहे हो तो वो आपको डिस्क्लोज ज़्यादा किसी के साथ नहीं करने हैं। तो ये था पहला नंबर। आगे बढ़ते हैं और दूसरा नंबर यहाँ पर लेते हैं। तो यहाँ पर दूसरा नंबर है सिक्स थ्री फाइव वन। तो फाइव वन सिक्स थ्री का है। तो आपने देखा होगा कि अगर मैं आपको पीछे भी लेके चलूँ तो यहाँ पर सिक्स के साथ थ्री जो है वो बिल्कुल हार्डकोर एनिमी में आ जाता है। तो यहाँ पर ऐसे में क्या होते हैं कि लाइफ में अप डाउन आपको देखने को मिलते हैं और आपके अंदर एक जेंटलमैन वाली आपकी पर्सनैलिटी भी होती है और कई बार आप इतने ज़्यादा गर्म हो जाते हो कि आप बिल्कुल डेविल लगते हो। तो ये थोड़ा सा है, लेकिन फाइव आपको यहाँ पर नंबर में मिला हुआ है, तो आप कह सकते हो कि आप एक बैलेंस पर्सन भी यहाँ पर होगे। साथ साथ आपके पास जो कम्युनिकेशन कॉल आएंगी उसमें भी आप बैलेंस कर लोगे। और नंबर वन है तो लास्ट में तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो कॉल्स आती हैं वो लिमिटेड पर्सन्स की आएंगी, लिमिटेड बात होगी और बात खत्म। इसका टोटल अगर हम करते हैं तो आता है छः तीन नौ और पाँच चौदह और एक पंद्रह।
तो यहाँ पर ये नंबर जो है लास्ट फोर डिजिट की यहाँ पर बात हो रही है, पूरे नंबर की हम बात अभी नहीं कर रहे हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। तो यहाँ पर 15 की अगर हम बात करें तो 15 मैंने आपको बता ही दिया, नई रिस्पॉन्सिबिलिटी आय इंक्रीज करती है और आपको लग्जरी लवर भी बनाती है, आपको स्ट्रांग भी करती है और रिस्पेक्ट भी देती है। सिक्स आपको नए कॉन्टैक्ट भी देता है और आपका खर्चा भी लग्जरी चीज़ों पर करा सकता है। अब ऐसे केसेस में आपको दो तीन बातों का ध्यान रखना होता है अगर आप ये नंबर चला रहे हैं तो। पहला ये कि ज़्यादा कोई निर्णय जल्दबाजी में ना लें और एंग्जाइटी लेवल्स क्या होता है कि सिक्स और थ्री अगर आपके पास है किसी भी फॉर्म में है तो वो एंग्जाइटी लेवल्स को कई बार बढ़ा देता है, आपकी हार्ट बीट को भी थोड़ा बढ़ाता है, क्योंकि आपके मन में होता है आप क्योंकि आपका एक सेट ऑफ वर्डिक्ट है कि आप इस तरीके का काम करोगे। जो भी आप काम करते हो तो आपको वो जब तक आप वो काम नहीं कर लेते हो तब तक आपको चैन नहीं पड़ता। तो यहाँ सबसे पहली बात यह है कि आप अपने एंग्जाइटी लेवल्स को कंट्रोल करो। Rest of the things is good, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। अच्छा, अगर ये नंबर आपका मोबाइल का पूरा भी सिक्स पे ही आता है तो ये अच्छा है, फाइव पे आता है तो अच्छा है, थ्री पे आता है तो भी अच्छा है। मेरे केस में मैं अपने अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ और न्यूमरोलॉजिस्ट क्या कहते हैं उसका मुझे आइडिया नहीं है। तो ये हमने जाना। उसके बाद हम चलते हैं दूसरे नंबर पे नाइन फोर डबल फाइव। अब नाइन फोर डबल फाइव, अब नाइन फोर की सीरीज बहुत लोगों बी एस एन एल की भी होती थी, आपको याद होगा। अब ये जो नाइन फोर की सीरीज है या नाइन फोर नंबर अगर आपका है तो इसमें क्या है कि आपका जो माइंड है वो कुछ ऐसी चीज़ों की तरफ आकर्षित हो जाता है जो थोड़ा रिस्क टेकिंग होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल स्टॉक मार्केट या शॉर्टकट से पैसे बनाना। आ, कोई ऐसी शॉर्टकट आपने ले ली जो आगे जाकर उसमें गड्ढे थे, आपको लगा कि जल्दी पहुँच जाएँगे लेकिन जल्दी नहीं पहुँचे और आ, देर हो गई। दूसरा, नाइन फोर जब आ जाता है तो आदमी एक सिचुएशन पे आके अपने आप को अपग्रेड भी नहीं करता। भाई बी एस एन एल क्यों फेल हुआ? बी एस एन एल का जो नाइन फोर वाली सीरीज थी, जो मेरा भी नंबर है, तो इसमें क्या प्रॉब्लम थी? नेटवर्क इश्यूज थे, फाइव जी सबसे लास्ट में आया, ठीक है, टैरिफ महँगे हैं, लोग लेना नहीं चाहते। तो ये चीज़ आती है कि कुछ सिचुएशंस ऐसी हो जाती हैं नाइन फोर के केस में कि आप ऑर्गेनाइज भी हैं, एनर्जेटिक भी हैं, बट अपने आप को अपग्रेड नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर डबल फाइव की फॉर्मेशन भी है, तो यहाँ पर मनी कैन इंक्रीज। दूसरी चीज़, इसका जो टोटल आता है वो आता है हमारा नौ और चार तेरह और पाँच अट्ठारह और पाँच तेईस, तो पाँच आता है। तो ये नंबर ऐसा है कि ये लास्ट के फोर डिजिट जो है वो बैलेंस आपको कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि बैलेंस नहीं कर रहे। तो अगर कोई लॉस हो भी रही है तो उसको मैनेज हो जाता है, वर्क फ्लो जो है वो बना रहता है। और तेईस टोटल है तो उसका भी थोड़ा बता देता हूँ आपको कि तेईस तेईस टोटल में क्या होता है कि आपके बहुत सारे षड्यंत्र आपके खिलाफ होते हैं, बहुत सारे दुश्मनी करने की लोग हार्म करने की कोशिश करते हैं लेकिन कुछ कर नहीं पाते। तो यहाँ पर थोड़ा सा स्किन प्रॉब्लम्स इस पूरे नंबर में आती हैं, जल्दबाजी में डिसीजन होता है, जो भी चेंजेस होते हैं सडनली होते हैं और आपका जो बिहेवियर होता है उसमें भी कई बार जो ऑफिशियल बिहेवियर होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा इसमें नहीं देखा जाता। अब दूसरे नंबर पे आते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। सेवन नाइन नाइन फाइव, अब ये सेवन नाइन फाइव जो है इसका जो टोटल है पहले वो निकाल लेते हैं, थर्टी आएगा। आ, मैं नौ और सात सोलह, सोलह और पाँच कितने हो गए, सोलह पच्चीस और पाँच तेईस, तीस आ गया। तो यहाँ ये जो पर्सन है, ये जो भी ये महिला है, ये कांस्टेंट पढ़ती रहती हैं, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ स्टडी करती रहेंगी, चाहे मोबाइल पे करें चाहे बुक से करें। लेकिन इनके अंदर एक आदत है, आदत होती है ऐसे लोगों की nine five, seven nine nine five में कि सक्सेस जो होती है वो बाहर निकल के मिलती है। अगर ये घर में बैठे रहेंगी और सोचती रहेंगी तो उस केस में सक्सेस नहीं मिलती। और अगर एक महिला है, महिला के पास ये नंबर है, तो जब उनकी शादी हो जाती है तब थोड़ी ज़्यादा उन्हें फ्रीडम मिल जाती है और success away from father home और सक्सेस अवे फ्रॉम होम हम ये कह सकते हैं। बट इसमें थोड़ा रिलेशनशिप का इशू आता है, इसके साथ साथ स्ट्रगल डिले इन वर्क भी हमें इसमें देखने को मिलता है। अब इसकी रेमेडी हम क्या कर सकते हैं? पहला ये है कि लोन लेने की जो एक टेंडेंसी होती है ऐसे लोगों में जहाँ डबल नाइन इकट्ठा आ जाता है, तो उस लोन की लेने की जो आदत है उसको थोड़ा कंट्रोल करिए। ज़रूरत है तो लोन लीजिए, नहीं तो कोई आवश्यकता आपको लोन लेने की नहीं है। साथ साथ यहाँ पर थ्री ज़ीरो है और अगर आप बहुत समय से घर पे बैठे हुए हैं और कुछ नया स्टार्ट करने जा रहे हैं तो यहाँ पर जो विष्णु जी की उपासना है वो अच्छी रहती है। चने का दाल का दान आप यहाँ पर कर सकते हैं, यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो थोड़ी-थोड़ी रेमेडीज़ भी मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी तो देखो, जो लोग मुझसे एनालिसिस कराते हैं इन सब चीज़ों का, तो मैं जो रेमेडी डिज़ाइन करता हूँ तो वो इस तरह से डिज़ाइन करता हूँ कि आप आ, कोई सा भी नंबर ले रहे हैं तो वो उसमें भी उसका इनपुट रहे। तो अब आते हैं अगले नंबर पे जो है तैंतीस अट्ठानवे। तो तैंतीस अट्ठानवे का टोटल हुआ नौ आठ सत्रह, सत्रह और तीन बीस और तीन तेईस, तेईस। तो यहाँ पर अगेन हमारे पास आ गया। तो यहाँ तेईस का मैंने आपको बता ही दिया कि बहुत सारे दुश्मन हो सकते हैं लेकिन बिगाड़ कुछ नहीं पाएंगे, लांछन लगते रहेंगे लेकिन कोई लीगल प्रॉब्लम्स आपको इतनी नहीं आएंगी। अब थर्टी थ्री आ गया, नाइन एट आ गया। नाइन एट क्या है, ये जो पर्सन्स होते हैं इस तरीके का कॉम्बिनेशन अगर लास्ट फोर डिजिट में है तो ऐसे लोग प्रैक्टिकल किस्म के अप्रोच के साथ चलते हैं, नॉलेज लेते रहते हैं, इतनी ज़्यादा नॉलेज ले लेते हैं कि किसी के ऊपर ट्रस्ट भी नहीं करते।
बुद्धि ज़बरदस्त होती है, इस्तेमाल भी अच्छा करते हैं, अपने ही प्रिंसिपल्स के साथ चलते हैं, यानी कि अपने ही रूल्स होते हैं और उसमें आर्गुमेंट करने में भी ये लोग आगे होते हैं। तो अगर आप लॉयर हैं तो उस हिसाब से ये नंबर बहुत अच्छा है, तैंतीस अट्ठानवे, पाँच इसका टोटल आ रहा है, तो आपको बिजनेस भी देगा चारों तरफ से, प्लस आपका काम है नॉलेज लेना, क्योंकि ये नंबर उनके लिए अच्छा हो जाता है जिनको कांस्टेंट पढ़ाई करनी है। जैसे मैंने आपको बता दिया लॉयर, जैसे आपका डॉक्टर का केस होता है, डॉक्टर को भी नई नई डिजीज़ आजकल आ रही हैं, तो उसमें देखना पड़ता है कि यार ये आ, और आ, आपके पेशेंट्स के साथ आर्गुमेंट भी होते हैं, क्योंकि आज की डेट में इंटरनेट का ज़माना है। लोग, मैं खुद भी हूँ, मैं दूसरे को क्यों कहूँ कि मेरे को डॉक्टर साहब जो दवाई देते हैं मैं उसको सबसे पहले इंटरनेट पर चेक करता हूँ कि ये दवाई किस चीज़ की है। हालाँकि उससे मेरा कुछ होता नहीं है, लेकिन फिर भी मेरा सेल्फ सेटिस्फेक्शन है। तो उस केसेस में भी ये चीज़ें आपको लाभ करती हैं। एज सच बस थोड़ा सा यही है कि ये जो नंबर है प्रोफेशनलिज्म के लिए अच्छा है, बट पर्सनल लाइफ में आर्गुमेंट ज़्यादा करोगे और ज़्यादा ज्ञान पेलोगे तो फिर प्रॉब्लम्स आपकी मैरिड लाइफ में आ सकती हैं या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की रिलेशनशिप में भी आ सकती हैं। डबल फोर फोर एट, अब फोर एट और डबल फोर टोटल हो जाता है ट्वेंटी, मतलब सेंसिटिव, ठीक है, इमोशनल पर्सन। देखिए डबल फोर है या फोर एट है, इसमें जो प्लानिंग है वो सफल नहीं होती। आप जो भी प्लान बना रहे हो उसमें कहीं ना कहीं रुकावट आती है, नेगेटिव थॉट्स बहुत ज़्यादा आते हैं। लव लाइफ अगर आपकी है तो उसमें अप एंड डाउन पक्का देखने को मिलता है। इसके साथ साथ ब्लड से रिलेटेड इश्यूज होते हैं और डिले मिलती है, हार्ड वर्क ज़्यादा करना पड़ता है, स्ट्रगल आपको ज़्यादा करना पड़ता है। अब ये क्यों करना पड़ता है? क्योंकि आपके अंदर एक नेचर है कि आप बाईपास करना नहीं जानते, आप डिप्लोमेटिक नहीं हो, आप बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, आप ऑर्गेनाइज्ड हो अपने वर्क में। बट ऐसे ऑर्गेनाइज्ड का भी कोई फ़ायदा नहीं है कि आपने, देखिए मैं ये तो नहीं कहता हूँ कि पतली गली से निकलो, बट मैं इतना ज़रूर कहता हूँ कि अगर आपके जॉब या आपका चीज़ें बच रही हैं और आपको पता है कि आप बिल्कुल सही है और उसको आप आगे टैकल कर सकते हो, ध्यान रखना मेरे वर्ड्स का कि प्लानिंग आपने पहले से कर ली है, मतलब आपको प्लानिंग करके अपनी स्पीकिंग को बढ़ाना है। मतलब आपको इस तरह से नेगोशिएट करना है कि आपकी अगर कोई प्रॉब्लम भी है, इस नंबर की बात कर रहा हूँ, सबके ऊपर नहीं है ये चालू, कि आप प्लान करके बोलो, प्रैक्टिकलिज्म पे बोलो, जो सबूत आपके पास है उसके अकॉर्डिंग बोलो, बट अननेसेसरी मत बोलो। इस नंबर में कई बार क्या होता है कि आदमी इतना फ्लमबॉइंट हो जाता है कि, और टेक्नोलॉजिकली साउंड हो आप तो उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप बहुत जल्दी सीखते हो, तो वाली बात इशू नहीं है।
रेमेडी के लिए सिर्फ इतना ही है कि इमोशनल होने से कोई फ़ायदा नहीं होगा आपको, अपने आप को थोड़ा स्टैंड कराओ और अगर ज़्यादा इमोशंस या कुछ इस तरीके की, वैसे इंट्यूशन पावर भी इसमें मिल जाती है आपको, तो इसमें अगर कुछ इस तरीके की चीज़ें आपके साथ हो रही हैं कि लोग आपको ब्लैकमेल कर रहे हैं या इमोशनली फूल बना रहे हैं, तो मैं बोलूँगा कि माता जी से जो आपकी हैं उनसे थोड़ी सलाह ले लो, यार माता जी नहीं हैं तो थोड़ा जो ओल्ड लोग होते हैं, जो ओल्ड लेडीज़ होती हैं, उनके साथ बैठो, उनसे अपनी बातचीत करो, वो आपको बहुत अच्छी सलाह इसमें देती हैं। दूसरा नंबर है nine zero one six, nine zero one six यानी कि good management skills, good planner, good energy. और इसका टोटल हमारा क्या बनेगा, नौ सात सोलह, छः और एक सात प्लस सोलह, मतलब learning from the experience, spiritual kind of person. तो good management skill, good planner, good energy. Married life में थोड़े बहुत इशू आते हैं, इनकम में अप एंड डाउन ज़रूर आता है, बट ऐसे जो लोग होते हैं वो भगवान से जुड़े रहते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म जाति के क्यों ना हो। और अगर वो अपने किसी भी एक पर्सन को मानते हैं तो उसको मानते रहते हैं और अपनी गलतियों से सीखते रहते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ऐसे नंबर्स पे कई बार मैंने देखा है कि जो मार्केटिंग की कॉल्स हैं और जो लग्जरी कॉल्स हैं, जैसे आप मॉल में गए आपने नंबर दे दिया, तो वो उस तरह की कॉल्स आपके पास ज़्यादा आ सकती हैं। और वो बोलते तो टू दी पॉइंट ही है, लेकिन बोलते ऐसा है कि आप पैसा खर्च कर देते हो। तो यहाँ पर थोड़ा पैसा बचा के चलने की ज़रूरत है। Rest of the things is good. जिस भी आप भगवान को मानते हो उसको आप मानो। लास्ट है हमारा बारह और तेरह, ये अच्छा नंबर है। इसमें अगर अगेन इसका जो टोटल है वो सेवन है, तो आप जो है स्पिरिचुअल हैं, लर्निंग फ्रॉम द एक्सपीरियंस है, लर्निंग फ्रॉम द मिस्टेक्स है। आर्गुमेंटिव थोड़ा से हो जाते हैं कभी-कभी, और यहाँ पर हेल्पफुल आपको पार्टनर भी मिल सकता है। साथ-साथ आ, आपका जो फेस होता है वो अट्रैक्टिव होता है, इमोशंस होते हैं आपके पास, गुड कम्युनिकेशन स्किल होती है आपके पास, आप गुड एडवाइज़र होते हैं, रिस्पेक्टफुल होते हैं, पॉपुलर होते हैं। और इसका जो टोटल आता है अगेन मैंने बता ही दिया, सात इसका टोटल आ रहा है। तो ये कुछ नंबर्स मैंने आपके साथ शेयर करे, आपके ही नंबर्स थे, आपके कमेंट्स में ही आए थे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी तो आगे शेयर करें, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और बताएं नेक्स्ट हम क्या बनाएं। मैं नेम numerology, नेम numerology के ऊपर कुछ सोच रहा हूँ और भी कुछ बहुत सारी चीज़ें सोची हुई है मैंने। और बस आप लोग वीडियो को आगे फॉरवर्ड करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। जय श्री राम।